मेरा नमस्कार थोड़ी डेर में हमारे परमाधर्णी माननी प्रदान मंत्री जी यहां परहारने वाले हैं यहां उपस्तित माननी है शी योगी आदित्यनाद जी शी भुपेंद्र चौदरी जी नायप सिंग सैनी जी शी सतेंद्र सी सोधिया जी सुभाश यदुवश्य जी जैन चौदरी जी अभी अभी पधारे हैं शीमतियानुप्रिया पटेल जी संजय निशाद जी शीयोंप्रकाश श्राजबर जी आप सभी और सभी सम्मानित आदरनिया आप सब के चर्णों में प्रणाम आप सब को नमस्कार जी जी आज का ये कारिक्रियम जैसा के हम सब आप सब देख रहे हैं भारत रत्म चौदरी चर्ण सिंग्जी को कारफ सम्मान दिया जाना है चौदरी चर्ण सिंग्जी एक जमीन से जमीने नेता थे उनके काल में इस देश ने बहुत प्रक्टी की उनके पोटे जैन से चौदरी ची यहां बैटे हैं हम चौदरी चर्ण सिंग्जी की विरासक को आज यहां नमन करते हैं आज मेरट की क्रांती भूमी मेरट की क्रांती भूमी से एक आगास हुआ था अचारफ सो सतावन में जिसका नतीजा ये हुआ था कि हमने बहुत सारे संगर्ष के बाद आजादी हासिल की थी आज यहां से भी एक आगास हो रहा है इस चुनाव का देखे एक आवाज उपर आश्मान में है इस समय और उस वो आवाज है एक चुनावी शंकनाव इस चुनाव का और इस ये जो आगास आज यहां होगा ये आगास इस चुनाव में चार सो का आवड़ा पार करेगा परमादरनिय मारनिय रुदान मंत्री ची पढ़ार रहे हैं उनके विश्य में जितना कहा जाए उतना कम है उनके सामने शब्द छोटे पड़ते हैं मैं आपको रमाइन का एक किस्सा सुनाना चाहता हूँ रमाइन में एक दिन गुरु वशिष्ट के सामने श्री राम जो नभीवा कवस्था में से वो बैठे हुए थे थोड़े दुखी से गुरु वशिष्ट ने उनके पूछा कि राम क्या समस्या है और श्री राम ने कहा मैं देख रहा था पेड के पत्तों को हवा चलती है और अचानक गिर जाते हैं हवा चलती है और अचानक जो फल है वो गिर जाते हैं जीवन कितना चनक है तब गुरु वशिष्ट ने उनसे कहा कि हा जीवन चनक होता है लेकिन उन चनों में भी द्यक्ति ऐसे होने चाहिए जो अपना इतिहास बना दें हमारे परमादर्णिये प्रदान मंतरी शीर नरेंद्र मोजडी जी एक ऐसे ही जगती है जिनोंने इनी कुछ पलों में इतिहास बना दिया है और आगे भी और इतिहास बनने बाकी है उन्होंने इतिहास बना दिया देश में बिश्यों में और ऐसे ही नहीं अपनी विरासत को कायम रखते हुए अपनी संस्कृति को कायम रखते हुए और नकेवल कायम रखते हुए उसे बढ़ाते हुए उसे बढ़ाते हुए विरासत के साथ विकास ये एक ऐसा उदारण है जो कहीं देखने को नहीं मिलता है जब हम विकास करते हैं तो अपनी विरासत को भूल जाते है उज्जेन में महाकाल बनारस में बाबा बाबा विश्वनाद और आयुद्धा में राम लला हम जब कभी मैं कभी जब कभी यहां लखना हुआ और उसके आसपास आता था तो मैं आयुद्धिया हमेशा जाता था लेकिन वहां पहुचकर और वहां से लोटते हुए मुझे जो दुख का एहसास होता था उसका वेयान नहीं किया जा सकता तो कि राम लला के दर्शन नहीं होते थे राम लला हमें मिले और नकेवल राम लला हमारे प्रदान मंतरी राज काज तो करता